Top ten upcoming anime to watch in twenty twenty four. तो दो हज़ार तेईस के अंदर हमको ढेर सारे न्यू न्यू जॉनरा के anime देखने को मिले हैं, लेकिन इस साल के एंड होने के साथ साथ उन वाले एनिमेस के सीजन भी जल्दी ही खत्म हो जाएंगे। लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की शुरुआत होती है, हमको और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे anime देखने को मिलेंगे। चलो बिना कोई टाइम गवाए चलते सीधा अपने न्यू ईयर के upcoming anime के लिस्ट की तरफ। तो आज के हमारे लिस्ट का पहला anime है सोलो लेवलिंग। तो इस वाले anime के जो मानवा है वो काफी ज्यादा फेमस है, इसलिए बहुत सारे फैंस इस वाले anime के अडेप्टेशन का वेट कर रहे थे, जो कि जनवरी के अंदर रिलीज होने वाला है। सोलो लेवलिंग एक फैंटेसी और एक्शन जॉनरा का anime रहने वाला है। इस वाले anime के स्टार्टिंग में जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है वो एक ई लेवल का हंटर रहता है, जो कि बोला जाए तो काफी ज्यादा वीक रहता है। बाद में जाके उसको एक सीक्रेट एबिलिटी मिलती है, जिसका यूज करने के बाद में वो अपनी रैंक्स को काफी ज्यादा ऊपर लेके जाता है। अब इसकी क्या एबिलिटी और वो अपनी एबिलिटी को कैसे यूज करता है, ये आपको anime देखने के बाद ही पता चलेगा। Number two, Demon Slayer season four. Demon Slayer के सीजन थ्री के खत्म होने के बाद में अभी डीमन स्लेयर का आशरा ट्रेनिंग आर्क और इन्फिनिटी कैसल आर्क अभी जल्दी आने वाला है, जो कि मोस्टली फरवरी के अंदर रिलीज होने वाला है। तो आप लोग इस वाले anime के लिए कितना ज्यादा एक्साइटेड हो मुझे कमेंट करके जरूर बता देना। Number three, blue lock. तो फाइनली हमको ब्लू लॉक का भी सेकंड सीजन देखने को मिलने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। इसकी अभी तक कोई भी ऑफिशियल रिलीज डेट नहीं निकली है, लेकिन बोला जा रहा है कि इसका सेकंड सीजन हमको मार्च के अंदर देखने को मिलेगा। अगर आप स्पोर्ट anime देखते हो तो आपने ब्लू लॉक का नाम तो कभी ना कभी सुना ही होगा या ऑलरेडी देख ही लिया होगा। अगर आपने अभी तक ये वाला anime को ट्राई नहीं करा है तो इसको एक बार तो ट्राई करना चाहिए। Number four, Classroom of the Elite season three. Classroom of the Elites का जब पहला सीजन आया था तभी से ये वाला anime मेरा one of the favourite anime show बन चुका है, जिसका रीजन है इस वाले anime का मेन प्रोटैगनिस्ट, जिसका नाम है आयनो कोजी। पता नहीं मैंने नाम ढंग से प्रोनाउंस करा या नहीं करा है, लेकिन इस वाले anime का जो मेन प्रोटैगनिस्ट है वो दिखने के लिए आपको काफी ज्यादा सीधा बंदा लगेगा, लेकिन जैसे ही आप इस वाले anime का पहला सीजन देखते हो तभी आपको पता चलता है कि अपने मेन प्रोटैगनिस्ट के दिमाग में क्या चल रहा है, क्योंकि ये जो बंदा है ना एक नंबर का मास्टरमाइंड है, वो बाकी अदर लोगों को बस अपने पॉन्स की तरह यूज करता है। Number five, Kaiju number eight. तो ये वाला anime ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के अंदर काफी ज्यादा तगड़ा जाने वाला है, क्योंकि इस वाला anime का जो जॉनरा है और इसका जो एनिमेशन है वो काफी ज्यादा पसंद आएगा। इस वाले anime के अंदर आपको बहुत ज्यादा एडवेंचर और एक्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि इस वाले anime की जो थीम है वो एक ऐसे वर्ल्ड के अंदर बनाई गई है जहाँ पर सिटीज के ऊपर भाई बहुत बड़े बड़े वाले ड्रैगन्स और मॉन्स्टर हमला करते हैं। उनमें से मेन मॉन्स्टर रहता है काइजू, जो कि हर जगह डिस्ट्रक्शन फैला रहा होता है। और वहीं पर दूसरी साइड में जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है, जो कि रिवेंज लेने के लिए उस वाले काइजू का पीछा करता है और उसके रास्ते में जो जो मॉन्स्टर आते हैं उनको काफी ज्यादा ब्रूटली मारता है। इसके अंदर आपको काफी ज्यादा अच्छी एक्शन देखने को मिलेगी। Number six, Mashle Magic and Muscle season two. अगर आपने इस वाला anime का पहला सीजन देखा है तो ये वाला anime आपका भी फेवरेट बन चुका होगा। ये वाला anime बोलने को तो हैरी पॉटर और वन पंच मैन की कॉपी है, लेकिन इस वाले anime के अंदर की जो कॉमेडी है वो काफी ज्यादा नेक्स्ट लेवल है। और साथ साथ इस वाले anime के अंदर की एक्शन और इसका अपना जो मेन प्रोटैगनिस्ट है मैश, ये दो चीजें आपको इस वाले anime को खत्म करने के लिए मजबूर कर देगी। तो अगर आपने अभी तक इस वाले anime को ट्राई नहीं करा तो इसको एक बार जरूर ट्राई करना। मोस्टली ये वाला anime जनवरी के स्टार्टिंग के वीक के अंदर ही रिलीज हो जाएगा। Number seven, that time I got reincarnated as a slime season three. तो इस वाले anime के नाम के ऊपर बिल्कुल भी मत जाना, ये वाला anime one of the best isekai anime से एक है।
अगर आप भी इसेकाई anime देखना पसंद करते हो तो आपने इस वाले anime का नाम तो कभी ना कभी सुना ही होगा, क्योंकि मैंने भी बहुत बार इस वाले anime को अपने वीडियोस के अंदर सजेस्ट करा है। इस वाले anime की शुरुआत तो काफी ज्यादा नॉर्मल सी होती है। इसके अंदर जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है जो कि दूसरे वर्ल्ड के अंदर एज अ स्लाइम रिकार्नेट हो जाता है, जिनको इसेकाई वर्ल्ड के अंदर काफी ज्यादा वीकेस्ट मॉन्स्टर बोला जाता है, लेकिन ये वाला जो स्लाइम रहता है वो काफी ज्यादा ओवर पावर्ड रहता है। अगर आपको ओवर पावर्ड मेन कैरेक्टर वाला anime पसंद है तो ये वाला anime जरूर देखना। इस वाले anime का न्यू सीजन आपको फरवरी के अंदर देखने को मिल जाएगा। Number eight Konosuba season three. तो ये वाला anime काफी ज्यादा फनी इसेकाई anime है। कोनोसुबा के क्रिएटर्स ने इसेकाई जॉनरा के अंदर एक फनी टोन लाने का ट्राई करा था, जो कि काफी ज्यादा सक्सेसफुल रहा है, क्योंकि इसेकाई anime को ज्यादातर सीरियस anime बोला जाता है, लेकिन इन लोग ने भाई इसेकाई anime के अंदर कॉमेडी डाल के इसको नेक्स्ट लेवल ही बना दिया। इस वाले anime के अंदर आपको इतनी ज्यादा डम मोमेंट्स देखने को मिलेगी जिनको देख के आप हंस हंस के पागल हो सकते हो। तो अगर आप भी सीरियस एनिमे को देख देख के पक चुके हो तो ये वाला anime आपको एक बार तो जरूर ट्राई करना चाहिए। इस वाले anime का न्यू सीजन आपको जनवरी के अंदर देखने को मिल जाएगा। Number nine blue exorcist season three. तो इस वाले anime का सेकंड सीजन आए हुए काफी ज्यादा टाइम हो चुका था, जो कि लास्ट आया था दो हज़ार सत्रह में। मुझे तो सेकंड सीजन के बाद में लग रहा था कि इसका न्यू सीजन हमको देखने को मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। ये वाला जो anime है वो एक डार्क फैंटेसी anime है जो कि कुछ टाइम तक काफी ज्यादा फेमस था, क्योंकि इसके कोई न्यू सीजन आ ही नहीं रहे थे, इसलिए लोग इसके बारे में भूल ही चुके थे। जिसका एक रीजन भी है कि इसका सीजन टू का एनिमेशन लोगों को इतना पसंद नहीं आया था। तो अगर आपने अभी तक इस वाले anime को कभी देखा ही नहीं या इसके बारे में कभी सुना ही नहीं था तो अभी एक अच्छा खासा मौका है कि आपको इसको एक बार जरूर ट्राई करना चाहिए, क्योंकि इसका न्यू सीजन जल्दी आ रहा है, जो कि जनवरी के स्टार्टिंग के वीक के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएगा। Number ten jobless reincarnation season two part two. तो जॉबलेस रिकार्नेशन भी काफी ज्यादा फेमस इसेकाई anime है, जिसके सेकंड सीजन का सेकंड पार्ट अप्रैल के अंदर आने वाला है। यहाँ पर इस वाले anime का पहला सीजन तो काफी ज्यादा बढ़िया था, लेकिन सेकंड सीजन का पहला पार्ट जो देखा वो काफी ज्यादा स्लो लगा मुझे, क्योंकि इसकी जो सेकंड सीजन की स्टोरी जो है वो सीजन वन से काफी ज्यादा डिफरेंट है। सीजन वन के अंदर अपना मेन प्रोटैगनिस्ट एडवेंचर कर रहा था, लेकिन सेकंड सीजन के अंदर सारी की सारी चीजें चेंज होगी। लेकिन अगर आप सेकंड सीजन को थोड़ा सा टाइम देते हो तो वो भी आपको काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा। तो चलो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।